अबर आपको बतारें बिलास पूर्सीड आजी जोगी का जाती मामला एक बार फैसे उठा है रसल मामले में आज हाइ कोट अंतिम सुनवाई करेगा जियां अंतिम सुनवाई आज हाइ कोट करने वाला है हाइ पावर कमिटी की रिपोच पर बहस हो चुकी है और कमिटी में जोगी को आदिवासी मानने से इंकार किया गया था जसिस सामंत की बैंच में मामले की सुनवाई होगी तो आज अजी जोगी के जाती मामला मामले पर हाइ कोट कि एक अंतिम सुनवाई आज भूने वाली है और जियागे भ्यान्टारी के साथ स्वराइटरूता शलीद रुपार से फोन लाइंटे दूर गया है शलीद अंतिम सुनवाई भूने वाली आ है कोट में क्या अपडेट मिल पा रहे हैं कि आज एजित जोगी तब जाती मामले का लंगे से चल रहा है और चाती आदुबाद की मानने से इंकार किया था जीद उसको उस पामले में लगा जो बहस है वो तोनों तिनों पक्षों की पूरी हो गई है अब इस पामले में जो आज फैसला आना है कि अदुज आजा जाए गा जाया और इसमें जोगी पूराहात सुंती है इस फैसला आने के बाद ही पता चल पाएगा लेकिन ये एक लंबे समय से जो जोगी लगा जोगी नियाकिका लगाई थी और ये तरीके से आजिन समीटी के आदेस को चुरूती दी ती और उसके बा लेज से अधे बाद ही चुननवाई जसे है जो क्या है बाकी सिए बडऻी आप्ड़। पर उठता रहा है लेयाजा इस मामीन पर जोगे के तरफ से सुनवाई हो चुक है लग्दा कितने बजे से यह सुनवाई शुरू होने वाली है ? चलिए लिए सुनवाई जो है अभी 11 बजे से सुनवाई होगी और इसमें जो आना है इसमें वासमोन बात यह है कि जो दोनों पक्षों के दलील है जिसे छानपिल समिटी के तरफ से जो है सलमान कुछी रायते तो सासन में भी एक जो अपना पैतरा है जो अपना दमखम है एक महातमन फैसला इस पर आ सकता है चैलेगर देखा जाए यह जो जाती मामला उठाया गया था राजीतिक माहौल को गर्माने के लिए भूचाल लाने के लिए इस मामले को उठाया गया था सवाल पूछा गया कि उनकी जाती क्या है समय समय पर राजीती भी होती रही है तो यूप तमाम समाधिक हैं उस सभीकरण पर भी इस पर नजर है क्योंकि एक बड़ा फैसला है जोगी जब से मुख्यमंद्री बने हैं तब से सभीकरण पर नजर बनाई रखी आपसे अपडेट लेंगे चलाए शुक्रिया अच्माम जहन कारे के लिए